इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको कितना स्पेंड करना चाहिए अपने Facebook ads पे। ये एक जेनरिक क्वेश्चन है, ये बहुत बार मुझसे पूछा जाता है कि हम कितना स्पेंड करें अपने एड पे, कितना बजट दें हम एड सेट को, या कितनी देर तक कैंपेन को चलने दिया जाए। ये सब कुछ क्वेश्चंस हैं जो जनरल लोग फेस करते हैं, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है ताकि आपको क्लियर हो जाए कि भाई कितना बजट एक्चुअली स्पेंड करना चाहिए। ठीक है, उसके पहले make sure that you subscribe to this channel अगर आप नए हो, और अगर आप ऑलरेडी इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हो तो मेक श्योर कि आप you know like करो इस वीडियो को। प्लस अगर कोई भी डाउट आता है तो डाउट भी आप पूछ सकते हो। अब ये जो क्वेश्चन है कि कितना स्पेंड करना चाहिए, ये डिपेंड करता है आपके प्रोडक्ट के ऊपर, आप क्या सेल कर रहे हो, कितनी चीजें सेल कर रहे हो, किस क्वांटिटी में सेल करना चाहते हो। तो ये बहुत ही आप कह सकते हो कि ये कोई जनरल फिगर नहीं है इसका कि भाई तुम इतना स्पेंड करो बस। ठीक है, ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है और वो फैक्टर्स मैं आपको समझा दूंगा और उसके हिसाब से फिर आप अपने ब्रांड के लिए, अपने प्रोडक्ट के लिए आप कैलकुलेट कर सकते हो कि आपको कितना स्पेंड करना चाहिए। अगर आप एक ये चीज जानना चाहते हो कि आपके पास कितना बजट होना चाहिए Facebook ads में स्पेंड करने के लिए, तो भाई देखो वो प्रोडक्ट पे भी डिपेंड करता है कि आपका प्रोडक्ट कितना है। अगर आप ऐसे भी एक महीना जाओ तो आप तीस चालीस हजार रुपए आपके पास होने चाहिए कि आप Facebook ads पे स्पेंड कर पाओ। ये thirty to forty thousand rupees मैं आपको एक जेनरिक एडवाइस दे रहा हूँ कि भाई कम से कम दिन का हजार रुपए फेसबुक एड पे तो स्पेंड होना ही चाहिए। अगर आप उससे कम स्पेंड कर रहे हो तो बहुत मुश्किल हो जाएगा आपको चीजों को स्केल करना, क्योंकि आपको डेटा जो लाना है, डेटा लाने में आपको प्रॉब्लम आएगी। ठीक है, तो उसके हिसाब से तीस से चालीस हजार रुपए is minimum that you need कि आप अगर फेसबुक एड शुरू करना चाहते हो अपने प्रोडक्ट के लिए। कंडीशन कि आपका प्रोडक्ट अगर बहुत महंगा प्रोडक्ट है, एवरेज प्रोडक्ट से ज्यादा महंगा है, तो थोड़ा सा बजट आपको और लेकर जाना पड़ेगा। प्लस आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है उन पे भी बहुत सारी चीजें डिपेंड करती है। तो जैसे यहाँ पर मैंने तीन चीजें लिखी है। टेस्टिंग फेज, आप टेस्टिंग फेज में बहुत सारे लोग कहते हैं टेस्टिंग में कितना बजट डालें, टेस्टिंग में कितना बजट डालें। तो देखो सबसे पहली चीज है कि जो टेस्टिंग हो रही है, अगर आप अब यहाँ पर चीजें थोड़ी सी डिफरेंस जाएंगी। अगर आपका e-commerce स्टोर है तो टेस्टिंग में आपको ये कोशिश करनी है कि अगर आप टेस्टिंग कर रहे हो तो वो टेस्टिंग में आप प्रॉफिटेबल रहो या ब्रेक इवन पे रहो। ठीक है, अगर आप एक e-commerce से हो या फिर अगर आप डिजिटल प्रोडक्ट भी सेल कर रहे हो और आप एक डायरेक्ट बड़ा प्रोडक्ट सेल करते हो, लेट सपोज थाउजेंड रुपीज का आप एक प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, ठीक है, तो मेक श्योर कि टेस्टिंग के टाइम पे भी या तो आप ब्रेक इवन तक पहुंचो या फिर आप प्रॉफिटेबल रहो। ठीक है, वही टेस्टिंग कामयाब रहेगी, क्योंकि अगर आप टेस्टिंग में ही लॉस में जा रहे हो फिर उसको स्केल कैसे करना, स्केल करने का मतलब ही नहीं है। तो टेस्टिंग जब आप करोगे तो थोड़ा हो सकता है शुरुआत में आप ऊपर नीचे रिजल्ट रहेंगे, देन फिर आपको कोशिश ये करनी है कि आप ब्रेक इवन तक पहुंचो एंड देन उसके ऊपर प्रॉफिटेबल हो जाओ। ठीक है, और e-commerce में तो ये चाहिए ही चाहिए कि आपको टेस्टिंग में प्रॉफिटेबल होना है, तभी जाकर के आप उस प्रोडक्ट को स्केल कर सकते हो या फिर उस प्रोडक्ट की और क्वांटिटी को आप मंगा सकते हो। प्लस रही बात अभी डिजिटल प्रोडक्ट की या फिर कोर्सेज वगैरह की, अगर आप लीड जनरेट करते हो तो वहां पर तो टेस्टिंग में आप प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते, वो तो ऑब्वियस सी बात है। बट फिर जो आप लीड जनरेट कर रहे हो उसका कन्वर्जन रेट अच्छा होना चाहिए कि आप अच्छे से लोगों को कन्वर्ट कर रहे हो तो आप वहां पर प्रॉफिटेबल हो रहे हो। देन आपका कोई अगर और अदर प्रोडक्ट है, सेकंड थर्ड प्रोडक्ट है, तो आप उसको भी सेल कर सकते हो ताकि आपका जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाए। ठीक है, तो वह यहाँ पर टेस्टिंग ऐसी चलती है। बाकी अगर e-commerce है तो मेक श्योर कि आप यहाँ पर प्रॉफिटेबल रहो, तो आपके पास ये क्वेश्चन हट जाएगा कि भाई टेस्टिंग में कितना स्पेंड करना है। भाई अगर टेस्टिंग में आप स्पेंड कर रहे हो उसमें प्रॉफिटेबल हो तो स्पेंड करते रहो ना, फिर पूछना क्यों है कितना करना है। अगर आप प्रॉफिटेबल हो स्पेंड करते रहो, बढ़ाते रहो स्पेंड, ठीक है। लेकिन जब आप प्रॉफिटेबल नहीं रहते हो, ब्रेक इवन पे रहते हो या लॉस में जा रहे हो, तो तभी आपके मन में क्वेश्चन आता है कि भाई कितना स्पेंड करें, क्या स्पेंड करें, ठीक है। तो ये टेस्टिंग फेज में आप ये कोशिश करो कि भाई या तो आप ब्रेक इवन पे रहो या फिर आप प्रॉफिटेबिलिटी को खोजो कि आप प्रॉफिटेबिलिटी आ पाए। अगर आप ब्रेक इवन तक हो तो आपका मेन फोकस रहना चाहिए कि आप कैसे इसको प्रॉफिटेबिलिटी में लाकर ले जा सकते हो, या तो एड कॉस्ट डाउन करके या फिर आपका प्रोडक्ट कॉस्ट बढ़ा, प्रोडक्ट प्राइस बढ़ा करके या फिर एओवी बढ़ा करके, ठीक है। और अगर आप लॉस में हो तो फिर आपको अलग-अलग टाइप की टेस्टिंग करनी पड़ेगी, क्रिएटिव की, इमेज की, वीडियोस की, टारगेटिंग की, एंड आप कोशिश करो कि आप प्रॉफिटेबल आ पाओ। अगर आपको इन सब के बारे में जानना है तो यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस मैंने डाल रखी हैं, उनको भी आप देख सकते हो, या फिर आप मेरी वर्कशॉप को ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो हमारे टेस्टिंग फेज में सिंपल सा अगर आपका क्वेश्चन है कितना स्पेंड करें, कितना स्पेंड करें, ये चीज पे फोकस करो कि मेन फोकस आपका होगी या भाई आप ब्रेक इवन या फिर प्रॉफिटेबिलिटी तक तो पहुंचो ही पहुंचो, उतना तो स्पेंड करना ही करना है, ठीक है। बात करते हैं दूसरे की, बजट ऑन एड सेट्स की। अगर आप एड सेट पे कितना बजट आपको देना है, अब यहाँ पर भी ये बहुत सारी चीजें हैं जो मेन इसका पॉइंट है, दैट इज दिस कि ये प्रोडक्ट प्राइस पे भी डिपेंड करता है। मान लो कि आप 4000 का प्रोडक्ट सेल करने जा रहे हो और 500 पे बजट डाल रखा है आपने, ठीक है, तो चांसेस कम है, बहुत कम चांसेस है कि वो आपको तुरंत रिजल्ट प्रोवाइड करने लग जाएगा, ठीक है। But minimum five to eight hundred rupees आपका बजट होना ही चाहिए एड सेट को अगर आप दे रहे हो, उससे ज्यादा रहे तो भी अच्छा है, क्योंकि लेस बजट जो लो बजट वाले एड सेट होते हैं ना, दो सौ रुपए, ढाई सौ रुपए, तीन सौ रुपए वाले, उसमें क्या होता है कि उसमें डेटा को लाने में टाइम बहुत लग जाता है। क्योंकि अगर मान लो कोई ढाई सौ रुपए का एड सेट है या कोई तीन सौ रुपए का एड सेट है, तो उसको चार दिन या पांच दिन चलना है हजार पंद्रह सौ तक स्पेंड करने के लिए, ठीक है। और उसमें भी वो बहुत धीरे धीरे स्पेंड करता है। कभी कभी कुछ एड अकाउंट्स में क्या होता है कि सुबह सुबह स्पेंड हो जाता है और फिर बाकी टाइम स्पेंड ही नहीं होता, तो रिजल्ट आपको नहीं मिलता है, ठीक है। तो मेक श्योर कि आप 500 800 का बजट एटलीस्ट दो। और यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है कि आप डिफरेंट डिफरेंट बजट्स को टेस्ट करो कि आपका किस बजट पे आपको अच्छा रिजल्ट फेसबुक प्रोवाइड कर रहा है। ये भी एक मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आप बजट भी अलग अलग अगर टेस्ट करते हो तो वहां से भी आपको कुछ डिफरेंस देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो मिनिमम तो ये रखना ही रखना है आपको, 500 से 800, 800 तक बेटर रहता है, 600, 800, 700 आप अलग अलग बजट डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद लेस बजट वाला जो लेस बजट देने से क्या होता है कि डेटा आपको कम मिलता है। यहाँ पर एक और चीज है कि कुछ लोगों को हो सकता है लो बजट पे रिजल्ट मिल रहा हो तो आप उसके साथ आगे जा सकते हो, बट जनरली लो बजट पे अभी फिलहाल रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि जो स्पेंडिंग है वो सुबह जल्दी हो जाएगी और आपके पास पूरे दिन के लिए बहुत कम बजट बचा रहेगा, ठीक है। तो ये चीज हो गई कि आपको बजट ऑन एड सेट इतना रखना ही रखना चाहिए। पॉसिबिलिटीज क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखो दो तीन पॉसिबिलिटीज होती है, या तो आप ब्रेक इवन पे जाओगे या फिर आप प्रॉफिटेबल रहोगे या तो आप लॉस पे रहोगे, ठीक है।
अगर आप लॉस पे हो तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो कि आप डिपेंड करेगा कि भाई आपने कितना स्पेंड कर दिया। फॉर एन एग्जाम्पल अगर आपके प्रोडक्ट का प्राइस हजार रुपए है, ठीक है, तो अगर आप तीन हजार चार हजार उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए किसी एक ऑडियंस पे किसी एक चीज पर टेस्ट आउट कर चुके हो, ठीक है, यानी कि उसका दुगना या टू पॉइंट फाइव एक्स आप स्पेंड कर चुके हो एक ऑडियंस को लेकर के एक क्रिएटिव, अ, के साथ, ठीक है, देन और फिर भी आप लॉस में हो तो उसको बंद करना इज ओके कि आप उसे बंद कर सकते हो क्योंकि आपने प्रोडक्ट प्राइस का 2.5 या फिर थ्री एक्स स्पेंड कर दिया है। ये मेरा लॉजिक है, ठीक है। अगर आप प्रॉफिटेबल हो तो, तो भाई बहुत अच्छी बात है, बढ़ाओ स्पेंडिंग अपनी और अच्छा ज़्यादा इंक्रीज करो प्रॉफिटेबिलिटी। अब स्केलिंग कैसे करनी है उसके लिए अलग वीडियो है, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो आप इसमें तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, अगर आप प्रॉफिटेबल हो गए तो भाई बात खत्म, ठीक है। अब आती है बात ब्रेक इवन की, कि अगर आप ब्रेक इवन हो, लेट सपोज कि आपने two point five x three x तक स्पेंड कर दिया है, ठीक है, और आप ब्रेक इवन तक चल रहे हो, तो अब यहाँ पर हमारा फोकस रहेगा कि कैसे हम ब्रेक इवन के ऊपर जाएं। अब ये करने के लिए आप वही चीज एओवी बढ़ा सकते हो, प्रोडक्ट की प्राइसिंग बढ़ा सकते हो, या फिर आप देख सकते हो कि मेरा ऐड कहाँ पर ज्यादा परफॉर्म कर रहा है, किस सेट पे ज्यादा परफॉर्म कर रहा है, कौन सी ऑडियंस पे ज्यादा परफॉर्म कर रहा है, एंड देन उसको मिक्स करके आप ये टेस्ट आउट कर लोगे कि भाई कहाँ पर मैं और थोड़ा सा नीचे कॉस्ट पर परचेज लेकर आ सकता हूँ, तो वहां से आपकी प्रॉफिटेबिलिटी आ जाएगी। तो कितना स्पेंड करना है वो आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि भाई टू एक्स तक तो आप स्पेंड करो ही करो प्रोडक्ट प्राइस के। अगर तीन हजार का प्रोडक्ट है, अब ऐसा मत करना कि पाँच सौ का प्रोडक्ट है तो हजार रुपए स्पेंड करके बंद कर दिया, मतलब वो भी चलेगा, but if you are like if you are selling five hundred rupees product तो हजार पंद्रह सौ तीन तीन दो हजार तक स्पेंड करो उस पर्टिकुलर ऑडियंस पे, उस पर्टिकुलर टारगेटिंग पे, क्रिएटिव कॉपी वो सब देखते हुए, एंड देन उसको आप ऐसे टेस्ट आउट कर सकते हो, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अपने लिए बजट सेट कर लो। अगर आपका बजट बहुत लिमिटेड है, बहुत कम बजट है, तो मतलब देखो मिनिमम तो मैंने आपको बता ही दिया कि भाई इतना तो होना ही चाहिए। अगर उससे भी कम है तो पहले आप बजट एक्वायर कर लो, उसके बाद स्पेंडिंग शुरू करो, क्योंकि अगर आपके पास कम पैसे हैं आप उसको ऐड में लगाओगे और आप ऐसा सोच रहे हो कि कम पैसे ऐड में लगाऊंगा वहां से रिजल्ट आएगा और फिर मैं, अ, you know और लगा दूंगा, कम चांसेस है अभी के टाइम पे। डिजिटल प्रोडक्ट कोर्स सेलिंग में अगर आप हो तो शायद ये हो भी सकता है, अगर आप फिजिकल प्रोडक्ट सेल कर रहे हो तो बहुत कम चांसेस है इसके होने के। तो मिनिमम थर्टी टू फोर्टी थाउजेंड होना चाहिए, क्योंकि बैक में आपके पास कैश फ्लो होना चाहिए भाई। अगर आपके पास कैश फ्लो नहीं है, पैसे नहीं है पीछे, तो फिर एड में आपको बहुत दिक्कत आने वाली है शुरुआत में, ठीक है, कि आप, अ, you know अगर बैकअप नहीं है आपके पास। एक बार जब फ्लो चालू हो जाता है, एक बार मशीन चलने लगती है, इधर से पैसा डाल रहा है, उधर से पैसा आ रहा है, फिर डाल रहा है, फिर पैसा आ रहा है, तो बढ़िया रहता है। लेकिन शुरुआत में आपके पास बैक एंड में कैश अच्छा खासा होना चाहिए, ठीक है। तो that is it for this particular video. बाकी अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप क्वेश्चंस को, अ, चैट बॉक्स में डाल सकते हो, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। एंड, uh, सब्सक्राइब कर देना यार, और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वो भी बता देना, नहीं अच्छी लगी हो तो वो भी बता देना ढंग से कि क्या नहीं पसंद आया, ठीक है। बाकी मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।